तो आज मैं आपके साथ upma की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। upma तो आपने घर पर कई बार बनाया होगा, लेकिन आज मैं आपके साथ जो तरीका शेयर कर रही हूँ, जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ, थोड़ी सी खास है, क्योंकि हम इसे थोड़ा सा स्पेशल तरीके से बनाएँगे, जिससे बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो Hello friends, मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो गैस चालू करके गैस पे कढ़ाई रखी है। अब मैंने इसमें आधे चम्मच देसी घी डाला है। घी हमारा जैसे ही गर्म होता है, हम सबसे पहले मूंगफली को रोस्ट कर लेते हैं। तो गैस का फ्लेम लो रखेंगे और धीमी धीमी आंच पे हम चलाते हुए मूंगफली को चटकने देंगे। तो कुछ ही देर में ये मूंगफली चटकने लग जाती है। तो ये देखिए मूंगफली यहाँ पर रोस्ट हो चुकी है। तो अब मैं इसमें काजू के पीसेस डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पर सात आठ काजू के पीस कर लिए हैं, तो ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। तो मूंगफली रोस्ट होने के बाद ही आप काजू को डालें, क्योंकि काजू बहुत जल्दी से फ्राई हो जाते हैं और अपना कलर चेंज कर देते हैं। तो कुछ ही देर में काजू भी फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें निकाल के साइड में रख देते हैं। और इसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सा देसी घी और डाल रही हूँ, यानी आधी छोटी चम्मच। तो घी जैसे ही गर्म होता है हम सूजी को फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर पौना कप सूजी ली है। गैस का फ्लेम लो करके सूजी को हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, नॉर्मली जब हम upma बनाते हैं तो हम उसमें बिना घी के सूजी को रोस्ट करके डालते हैं, लेकिन आप एक बार घी में रोस्ट करके सूजी को डालें, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। तो धीमी धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए सूजी को भून लेंगे। तो सूजी का हमें बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है, ना ही इसे बहुत ज़्यादा भूनना है। तो ये देखिए कुछ ही देर में सूजी हमारी भून चुकी है, थोड़ा सा कलर चेंज हुआ है इसका। तो इसे भी निकाल के हम साइड में रख लेते हैं। और इसी कढ़ाई में मैं एक बड़ा चम्मच तेल डाल रही हूँ। आप चाहें तो पूरा upma आप देसी घी में भी बना सकते हैं। तेल जैसे ही गर्म होता है इसमें एक चम्मच हम राई डाल देते हैं। तो राई के चटकने पे हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च ली है, इसे काटा हुआ है। और साथ ही हम इसमें ये कुछ करी पत्ते डाल देंगे, इससे भी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है उपमे में। और अब मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है, इसे बारीक काटा हुआ है, ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। साथ ही हम इसमें सूखी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। तो मैंने एक लाल मिर्च ली है जिसके दो पीस कर लिए हैं, तो ये भी इसमें ऐड कर देते हैं और कुछ देर इन्हें फ्राई कर लेंगे। लेकिन इसमें मैं अभी जो है अदरक का पेस्ट भी डाल देती हूँ। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर अदरक का पेस्ट लिया है, अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है, एक इंच टुकड़ा था अदरक का। तो ये सभी चीज़ें एक साथ अच्छे से फ्राई हो जाएगी। तो कुछ देर चला लेते हैं हम इसे इसी तरह से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर प्याज और सारी चीज़ें बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो अब हम इसमें ये टमाटर ऐड कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ी साइज़ का टमाटर लिया है, इसे मैंने बिल्कुल बारीक काटा हुआ है, तो ये भी इसमें डाल देते हैं। तो टमाटर हमें तब तक फ्राई करना है तब तक ये बिल्कुल सॉफ्ट नहीं हो जाते और थोड़े से मैश जैसे नहीं हो जाते। तो आप चाहें तो इसे कवर करके भी फ्राई कर सकते हैं, जिससे ये बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, टमाटर यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, मैश होने लगे हैं। इसी तरह के टमाटर चाहिए हमें।
तो अब बारी है इसमें मसाले ऐड करने की। तो एक चम्मच मैं इसमें डाल देती हूँ चिली फ्लेक्स, आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही हम इसमें एक चम्मच नमक भी डाल देते हैं। और यहाँ पर मैंने ली है एक चम्मच चना दाल। तो चने दाल को मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रखा हुआ था, तो ये भी इसमें डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, जब हम upma बनाते हैं तो उसमें लाल मिर्च का यूज़ नहीं करते हैं, केवल हम हरी मिर्च डालते हैं। लेकिन आप एक बार लाल मिर्च डाल के भी देखें, बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा इसका। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो अब हम इसमें ये रोस्ट किया हुआ सूजी डाल देते हैं और सूजी को भी हम सारी चीज़ों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो upma एक ऐसी चीज़ है जो बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही अच्छा नाश्ता होता है ये। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब बारी इसमें पानी डालने की। तो मैं इसमें दो कटोरी पानी डाल रही हूँ। पौन कटोरी मैंने सूजी ली थी, उसमें दो कटोरी पानी का यूज़ किया है और पानी इसमें हमें गर्म ही डालना है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ बॉईल की हुई मटर। मटर को मैंने पहले से ही बॉईल करके रखा हुआ था, तो ये भी इसमें ऐड कर देते हैं और मिक्स कर देते हैं अच्छे से। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है और पानी जो है सूजी ने पूरी तरह से ऑब्जॉर्व कर लिया है। तो अब हम इसे कुछ देर कवर कर देते हैं ताकि जो है सूजी हमारी अच्छे से खिली खिली बने। तो कुछ सेकंड बाद हम देखेंगे और एक बार हिला देते हैं हम इसे अच्छे से। तो ये देखिए कितना अच्छा सा खिला खिला upma बनकर तैयार हुआ है हमारा। तो अब बारी इसमें मूंगफली का दाना और काजू डालने का, जो हमने रोस्ट करके रखा हुआ है, हम इसे बाद में ही डालेंगे जिससे ये क्रंची से लगेंगे। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें ये धनिया पत्ती भी ऐड कर देते हैं। आप चाहें तो इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा स्वादिष्ट upma बनकर बिल्कुल तैयार है। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक भी मुझे ज़रूर दें। तो अब हम इसे प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, स्वादिष्ट upma बनके बिल्कुल तैयार है। रेसिपी पसंद आती है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।